नमस्कार, मैं हूँ शीनम शर्मा और आप देख रहे हैं हमारा खास कार्यक्रम भाग्य चक्र। इस कार्यक्रम के जरिए आपको उन तमाम चीजों का पता चलता है जो आज पूरे दिन में घटने वाली है, यानी कि कहीं ना कहीं आपका Rashifal कैसा रहेगा ये आपको बताया जाता है। कार्यक्रम में हमारे साथ आचार्य सतीश जोशी जी मौजूद हैं स्टूडियो में। बहुत बहुत स्वागत है आपका आचार्य जी कार्यक्रम में।
जय माता दी।
और कार्यक्रम की शुरुआत करेंगे हम आज के पंचांग के साथ। आज का पंचांग क्या कहता है आचार्य जी से जानते हैं।
आज 18 अप्रैल दिन वीरवार, चैत्र शुक्ल पक्ष की आज चतुर्दशी तिथि है जो साय सात बज के सत्ताईस मिनट तक चलेगी। आज हस्त नक्षत्र है, रात्रि नौ बजकर पच्चीस मिनट तक रहेगा। आज जिन बच्चों का जन्म होगा उन बच्चों के जन्म का पहला अक्षर होगा पु, पे, पो, श। आज किसी प्रकार का गंडमूल दोष नहीं है, पंचक इत्यादि किसी प्रकार का कोई दोष आज नहीं है। आज व्याघात योग है रात्रि सात बजे तक। और आज चंद्रमा चंद्रमा कन्या राशि में है और सूर्य भगवान मेष राशि में चल रहे हैं। आज का राहु काल बारह बज के पाँच मिनट से लेकर एक बज के तीस मिनट तक। आज दिशाशूल दक्षिण दिशा में आज दिशाशूल है। अति आवश्यकता में ही दक्षिण दिशा की यात्रा करें और यात्रा प्रारंभ करने से पहले दही का सेवन करें, अपने इष्ट देवता को नमस्कार करें। यात्रा मंगलमय हो ऐसी प्रार्थना करें तो निश्चित रूप से आपकी यात्रा मंगलमय रहेगी। आज का शुभ समय आज लाभ चौघड़िया रहेगा दस बजे से लेकर ग्यारह बज के तीस मिनट तक और अभिजीत मुहूर्त रहेगा बारह बज के पाँच मिनट से लेकर बारह बज के चालीस मिनट तक। उसके बाद साय भी बहुत अच्छा मुहूर्त है, अमृत चौघड़िया रहेगा चार बजे से लेकर पाँच बज के तीस मिनट तक। इसमें आप किसी भी प्रकार का मांगलिक कार्य कर सकते हैं। किसी भी काम की शुरुआत बहुत ही अच्छी रहती है और उसका पूर्ण फल आपको प्राप्त होगा।
बिल्कुल, तो पूर्ण फल प्राप्त होगा। और साथ ही आज का जो पंचांग है वो आपने जान लिया। अब हम बात करेंगे Rashifal की। कौन सी राशि के लिए आज का दिन कैसा रहने वाला है ये भी जानते हैं आचार्य जी।
मेष राशि के लोग आज विशेष व्यक्ति से मुलाकात होगी। कारोबार मीटिंग में लोग आपकी बात को सुनेंगे। आर्थिक स्थिति में भी सुधार आएगा। वृक्ष राशि के लोगों के लिए पिछले कार्य को पूरा आज कर सकेंगे। संतान पक्ष की चिंता दूर होगी। लव पार्टनर नाराज होगा तो उसे मनाने की कोशिश करेंगे।
मिथुन राशि के लोग आज अपनी क्रिएटिविटी से लोगों का ध्यान अपनी ओर आकर्षित कर सकेंगे। किसी मांगलिक कार्य की रूपरेखा आज तैयार होगी। सिंह कर्क राशि के लोगों के लिए आज नई आर्थिक योजनाओं से सामना हो सकता है। कारोबार आपके मनाकुल रहेगा, नए कार्य भी आपको मिलेंगे। सिंह राशि के लोग खुद पर नियंत्रण रखें, अधिक क्रोध काम बिगाड़ सकता है। इस राशि के जातकों की आज तरक्की होगी। कन्या राशि के लोगों के लिए आज किस्मत साथ देगी। कार्यक्षेत्र में कुछ नया करने की कोशिश करेंगे। कार्य धीरे होगा लेकिन पूरा जरूर होगा। तुला राशि के लोगों के लिए आज खुद को सुरक्षित महसूस करेंगे। किसी कार्य की इसकी जंजीर आपको बांध सकती है। संतान पक्ष की ओर से अच्छी खबर मिलेगी। वृश्चिक राशि के लोगों के लिए आज का दिन आर्थिक सुधार का रहेगा। सामाजिक सम्मान में बढ़ोतरी होगी। संतान और शिक्षा को लेकर चल रहा प्रयास आज सफल होगा। धनु राशि के लोगों के लिए आज प्रॉपर्टी से संबंधित मामलों में जल्दबाजी नहीं करनी चाहिए। आज आप लव पार्टनर के भविष्य को लेकर थोड़ा चर्चा कर सकते हैं। मकर राशि के लोगों की आज कार्य क्षमता बढ़ सकती है। यात्रा के योग बन रहे हैं। रिश्तों में मजबूती लाने का भी समय आ गया है। कुंभ राशि के लोगों के लिए आज महिला मित्र का सहयोग आपको पूरा मिलेगा। आपके अतीत से जुड़ी किसी व्यक्ति से आपकी आज मुलाकात होगी और समय यादगार बन जाएगा। मीन राशि के लोगों के लिए आज खुश रहेंगे और शांति बनी रहेगी। आने वाले समय में आपको कार्यों में बड़ा बदलाव आएगा। शारीरिक कष्ट का विशेष ध्यान रखें, शारीरिक कष्ट हो सकता है।
तो आज का Rashifal आपने जाना और जाना कि कौन सी राशि के लिए आज का दिन कैसा रहने वाला है। अब हम थोड़ा सा बात करेंगे उन खर्चों के बारे में जो दिन ब दिन लोगों के बढ़ते जा रहे हैं और कहीं ना कहीं लोग ये कहते हैं कि पैसा आता तो है आचार्य जी, लेकिन टिक नहीं पाता। इसके पीछे ये भी कहा जाता है कि कुछ ग्रह इसके पीछे होते हैं, उन ग्रहों का जिक्र आप थोड़ा करेंगे।
बिल्कुल बिल्कुल, देखिए आप सबने कहावत सुनी होगी, आमदनी अठन्नी खर्चा रुपया।
बिल्कुल।
आजकल यही चल रहा है क्योंकि समाज में सुख सुविधाएँ बढ़ी है और प्रत्येक सुविधा हर एक इंसान को चाहिए। सुबह उठने से लेकर रात्रि तक प्रत्येक सुविधा, बिजली, पानी, मोबाइल, गाड़ी, सब चीज़ हर एक इंसान की आज ज़रूरत बन गई है। पुराना समय था, लोग बचत कर लेते थे, अपने जो दिनचर्या में कटाव करते थे, अपने सुख सुविधाओं में थोड़ा नियंत्रण रखते थे, इसलिए बचत हो जाती थी। परंतु आज का समय ऐश्वर्य का समय है, सुख सुविधाओं का समय है और प्रतिस्पर्धा का भी समय चल रहा है। एक को देखकर इंसान दूसरा भी ले लेता है। पड़ोस ने गाड़ी ली तो इंसान खुद भी चाहे उसकी पॉकेट लो नहीं कर रही, फिर भी वो गाड़ी ले लेता है। तो बचत उससे कम हो जाती है और खर्चे बढ़ जाते हैं। खर्चे बढ़ने के कारण पति के साथ पत्नी को भी काम करना पड़ता है। तो जब दो आदमी काम करते हैं तब जाके घर का खर्चा पूरा चलता है। तो इसका मुख्य हम ज्योतिष के हिसाब से देखें तो इसका मुख्य कारण राहु, केतु और शनि है। क्योंकि जब भी चतुर्थ भाव में राहु बैठेगा, चतुर्थ भाव है हमारा धन, इकट्ठा किया हुआ धन। दूसरा भाव है हमारा बैंक बैलेंस, जो हमने पैसा जमा पूंजी भविष्य के लिए निवेश कर रखी है। ग्यारहवा भाव है इनकम। आजकल इनकम बढ़ती है, हर साल इंक्रीमेंट लगता है, प्रमोशन होती है, परंतु जो खर्चे का घर है बारहवां घर यानी व्यय, व्यय भी बढ़ जाता है और सुख सुविधाओं में बढ़ता है। क्योंकि आजकल प्रत्येक व्यक्ति को हर एक सुविधा चाहिए, घर में सब प्रकार की टीवी हो, वॉशिंग मशीन हो, हर एक प्रकार की मोबाइल, इंटरनेट। तो ये जो नियमित खर्चे इंसान ने पाल रखे हैं वो हर महीने खर्चे आते हैं। इसकी वजह से खर्चे ज़्यादा हो जाते हैं और बचत कम होती है, इनकम भी बढ़ती है। अक्सर दर्शकों के फ़ोन भी आते रहते हैं, दर्शक कहते हैं जी हमारा पैसा तो बढ़ता है, इंक्रीमेंट भी लगता है समय पे, परंतु हमारी बचत नहीं होती। अगर इंक्रीमेंट लगता है दस परसेंट तो खर्चा बढ़ जाता है बीस परसेंट। तो बचत कैसे होगी? बचत ना हो तो भविष्य अनिश्चित रहता है, कभी भी सर, कभी भी नौकरी छोड़नी पड़ती है। तो आपके पास अगर जमा पूंजी नहीं होगी तो कैसे गुजारा होगा? दो महीने चार महीने बाद सर्विस मिलेगी, तब तक के लिए बचत रखना बहुत ज़रूरी है। बचत न करने वाले ग्रह हैं राहु, शनि और केतु। जब भी द्वितीय भाव में केतु आता है तो बैंक बैलेंस जीरो, जो भी जमा पूंजी है वो सब खत्म हो जाती है और जीरो बैंक बैलेंस हो जाता है। तो केतु के यहाँ पे उपाय करने चाहिए। इसी प्रकार के अगर द्वादश भाव में शुक्र बैठ जाए, चंद्रमा बैठ जाए, ये दोनों ही लग्जरी देते हैं। द्वादश भाव है खर्चे का घर, और जब भी ये बैठते हैं खर्चा बढ़ा देते हैं। इंसान कुछ न कुछ खरीद के लिए आता है, जाता दस रुपये का खर्च करने के लिए, परंतु ये ग्रह जो खर्चा है वो सौ रुपये करा देते हैं। यानी एक चीज़ लेने जाता है, दस चीज़ साथ में दिख जाती है, तो खर्चा बढ़ जाता है। तो इन ग्रहों को कंट्रोल करें।
और संयम से काम लें, धैर्य से काम लें, भविष्य की चिंता करें। खासकर जो यंग बच्चे हैं उनको बचत बहुत ज़रूरी करनी चाहिए, क्योंकि कभी भी समय, किसी प्रकार का समय आ सकता है, आपकी ट्रांसफ़र हो सकती है, आपने प्रॉपर्टी में इन्वेस्टमेंट भी करना है, अगर आपके पास बचत नहीं होगी तो कैसे होगा। तो जो यंग बच्चे हैं, नौजवान हैं, उनको मैं कहना चाहूँगा कि बचत ज़रूर करें, एक गुल्लक बना लें या एक अकाउंट खोल लें, उसमें हर महीने ये निश्चित करें कि जैसे भी हो, हमें चाहे भूखा ही रहना पड़े, हमें अपनी सुख सुविधाएँ कम करनी पड़े, परंतु हमने पाँच हज़ार रुपया, दस हज़ार रुपया हर महीने जमा कराना ही कराना है। अगर ये मन में संकल्प कर लेंगे तो राहु केतु शनि का प्रभाव भी कम हो जाएगा और चंद्र शुक्र जो द्वादश भाव में खर्चा बढ़ाते हैं वो भी कम हो जाएगा और धैर्य होगा। केसर का तिलक लगाने से धैर्य आता है, इंसान सोच समझ के लग्जरी को यूज करता है।
बिल्कुल, तो कहीं ना कहीं आपने बताया कि कौन-कौन से वो ग्रह रहते हैं जिन ग्रहों की वजह से बचत नहीं हो पाती। कोई ऐसा उपाय जो आप हमारे दर्शकों को बताना चाहें जिससे उनके घर में बचत हो?
बिल्कुल, देखिए सबसे बढ़िया उपाय है बृहस्पति महाराज का केसर का तिलक लगाना चाहिए। उससे क्या है, इंसान के अंदर धैर्य आता है। सो धैर्य, जिसके अंदर धैर्य होगा, सोच समझ होगी, तो वो क्या इंसान धैर्य से खर्चा करेगा, धैर्य से सारी बात करेगा। तो केसर का तिलक बृहस्पति को स्ट्रोंग करने के लिए ज़रूर लगाना चाहिए। जिस घर में मंगल बद होता है, यानी अक्सर गुस्सा रहता है, तनाव रहता है, उस घर में इनकम नहीं होती, कम होती है, बचत नहीं होती, तो मंगल बद की वजह से हनुमान जी का ध्यान लगाना चाहिए, हनुमान जी की पूजन करनी चाहिए। और सबसे बड़ी बात है, जिस घर में सीलन रहती है वो घर कभी भी तरक्की नहीं कर सकता। तो सीलन दर्शकों से निवेदन है कि अपने घर में सीलन कभी भी ना रखें, क्योंकि सीलन रखने से, सीलन होने से चंद्र शनि का मेल हो जाता है। चंद्र शनि का मेल क्या होता है, आदमी के पास जमा पूंजी होती है पचास रुपये और वो काम शुरू कर देता है सौ का, यानी जितना पैसा होता है उससे कई गुना ज़्यादा काम शुरू कर देता है, फैक्ट्री लगा लेता है।
हम्म। जी। जी। दोबारा वापस लौटेंगे आप पर आचार्य जी। अनीता गर्ग जुड़ गई हैं हमारे साथ नाहन से। स्वागत है अनीता आपका, पूछिए क्या पूछना चाहती हैं आप?
हाँ जी नमस्कार।
खुश रहो,
जी नमस्कार।
नमस्कार जी।
खुश रहो।
हाँ जी मेरा डेट ऑफ बर्थ है तीस मार्च उन्नीस सौ साठ।
तीस मार्च उन्नीस सौ साठ।
साठ हाँ जी। मेरा स्वास्थ्य बहुत खराब रहता है बहुत ज़्यादा डिप्रेशन है मेरे को।
हाँ बिल्कुल, देखिए जब भी जन्म कुंडली में अष्टम भाव की दशा आती है, छठे भाव की दशा आती है, तो इंसान की तबीयत खराब हो जाती है, इंसान स्वस्थ नहीं रहता। परंतु ये दशाएं सीमित समय तक रहती है, ये नहीं है पूरी लाइफ रहती है, ऐसा कुछ नहीं है। तो ये सीमित समय तक रहेगी। थोड़ी सी दशा आपकी नरम चल रही है, परंतु आप अपना हौसला रखिए और सैर कीजिए, अपने योगा कीजिए, अपने खान पान पे नियंत्रण रखिए तो निश्चित रूप से आपकी सेहत ठीक हो जाएगी। आप उपाय ज़रूर कीजिए, एक किलो सतनजा गऊओं को खिलाया कीजिए, केसर का तिलक लगाएँ। ये दो उपाय करने से ही आपकी सेहत में सुधार हो जाएगा और जनवरी 2020 के बाद आप पूरी तरह से स्वस्थ हो जाएँगी।
धन्यवाद।
बिल्कुल, तो हम बात कर रहे थे सेविंग्स के बारे में, बचत के बारे में कि किस तरीके से बचत हो, उसके लिए उपाय आचार्य जी आप हमें बता रहे हैं।
बिल्कुल, देखिए जब भी शनि चंद्र का मेल होगा, घर में सीलन होगी, घर में सीलन होगी तो शनि का प्रभाव तेज हो जाएगा, इसलिए कभी भी घर में सीलन नहीं होनी चाहिए। जब भी सीलन आए उसका तुरंत उपचार कीजिए, उस सीलन को हटाइए, क्योंकि जब भी शनि की सीलन शुरू हो जाएगी तो इंसान का जो दिमाग है वो बहुत कुछ बड़ा करने की सोचता है, वो अपनी जमा पूंजी नहीं देखता, अपनी हैसियत नहीं देखता और किसी और को देखकर, अपने दोस्त को देखकर, पड़ोसी को देखकर उससे आगे निकलने की कोशिश करता है, वही उसको खराब करती है। इसलिए सीलन घर में ना हो। दूसरा सबसे बड़ा, अगर आपकी कोई टूटी वगैरह पानी लीक कर रहा है, टंकी से पानी ओवरफ्लो हो रहा है, वो भी सबसे बड़ा खर्चे का कारण है। जमा पूंजी नहीं होती तो कभी भी अपने घर में जो टैप है वो कभी भी आपकी पानी लीकेज नहीं होना चाहिए। पानी का टंकी का ओवरफ्लो सबसे खतरनाक है। अगर ओवरफ्लो होता है इसका मतलब आपका पैसा वेस्ट जाएगा, फालतू खर्चा होगा। ये छोटी-छोटी बातें घर में ज़रूर ध्यान रखें। और सबसे ज़रूरी है नॉर्थ ईस्ट, आपका जो नॉर्थ ईस्ट है वो हमेशा साफ सुथरा रहना चाहिए, क्योंकि ये बहुत पवित्र दशा है। और इस दिशा में अगर हम कबाड़ रखेंगे, कूड़ा रखेंगे तो ये दशा कभी भी अच्छा फल नहीं देती। तो इस दिशा में आप साफ सफाई रखिए, छोटे पौधे लगाइए, फूल लगाइए, गुलाब का फूल लगाइए, गेंदे के फूल लगाइए, जिससे इस दशा में सकारात्मक ऊर्जा आएगी, क्योंकि पैसा इसी दिशा से आता है। तो अगर दिशा खराब हुई तो पैसा रुक जाएगा। ये छोटे-छोटे उपाय कीजिए, निश्चित रूप से दर्शकों को इससे लाभ होगा और बचत शुरू हो जाएगी, खर्चे में कमी आएगी। इस ये उपाय जरूर करते रहें।
बिल्कुल, ये उपाय ज़रूर कीजिए, दर्शकों से भी हम अनुरोध करना चाहेंगे। और साथ ही अब हम बात करेंगे आज जिनका जन्मदिन है और जिनकी शादी की सालगिरह है आज, उनके बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं, किस तरीके से आज पूजा उन्हें करनी चाहिए।
जिनका जन्मदिन है और सालगिरह, उनको सर्वप्रथम बहुत बहुत शुभकामनाएं। श्री कृष्णम कुशलम करोतु, भगवान श्री कृष्ण आप सबको खुश रखे। लक्ष्मी सदा तिष्ठतु, लक्ष्मी माता हमेशा आपके पास रहे। जिनका जन्मदिन है उनका वर्षफल बहुत ही अच्छा आ रहा है। आर्थिक स्थिति में बहुत ही सुधार होगा, बहुत ही अच्छा रहेगा।
और पैसों में बढ़ोतरी होगी। इंक्रीमेंट तो निश्चित रूप से लगेगा ही लगेगा, परंतु प्रमोशन का योग भी बन रहा है, थोड़ा सा स्थानांतर यानी ट्रांसफ़र का योग बन रहा है, जो आपके लिए अच्छा है, आपको लेनी चाहिए ट्रांसफ़र, तो आपकी उससे आपकी तरक्की होगी। और जब ट्रांसफ़र होगा प्रमोशन के साथ होगा, पैसा बढ़ेगा आपका। और नई जगह इस वर्ष जो आप नई जगह जाएंगे वो आपके लिए बहुत ही मंगलमय रहेगी, रिश्ते बहुत अच्छे रहेंगे। अविवाहित हैं तो विवाह का प्रस्ताव बहुत जल्दी आने वाला है। विशेष रूप से विवाह का प्रस्ताव अगस्त दिसंबर में आएगा और बहुत अच्छा रहेगा। और इस वर्ष विवाह का भी पूर्ण योग बन रहा है। जिनका आज विवाह दिवस है उनके लिए भी वर्ष फल बहुत अच्छा है। उनको सर्वप्रथम कोई अगर मनमुटाव है उसको दूर करने के लिए किसी धर्म स्थान में जाएं, वहाँ पे सात परिक्रमा करें, हाथ पकड़कर भगवान से प्रार्थना करें, कोई भी कोई भी ग्रह जो खराब कर रहा है वो ठीक हो जाए और हम एक दूसरे के प्रति समर्पित रहें, हम एक दूसरे का आदर सम्मान करें, हमारे अंदर प्रभु धैर्य दीजिए। वांगे में अस्यस्तु, जब विवाह करवाते हैं तो हम कहते हैं कन्या और वक्ष से वांगे में अस्यस्तु, हे प्रभु हमें मधुर वाणी दीजिए ताकि हम एक दूसरे का सम्मान करें। तो आज इनका विवाह दिवस है, उनको मंदिर में जाकर धर्म स्थान में जाकर ऐसी भगवान से प्रार्थना करनी चाहिए, ये जरूर करते रहें।
बिल्कुल, तो जाना हमने कि आज जिनका जन्म दिवस है और जिनकी शादी की सालगिरह है उन्हें किस तरीके से आज पूजा करनी चाहिए। फिलहाल के लिए हमारे खास कार्यक्रम भाग्य चक्र में इतना ही। बहुत बहुत शुक्रिया आपका हमारे दर्शकों की समस्याएं हल करने के लिए।
जय।
यहाँ हम फिलहाल एक ब्रेक के लिए रुकेंगे, लेकिन ब्रेक के बाद आप कहीं मत जाइए, आपको दिखाएंगे त्रिलोकपुर मंदिर से आरती।